Hello everyone, welcome back to my channel. आज की हमारी रेसिपी है chicken korma. तो चलिए ये डिलीशियस chicken korma बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने हाफ़ के जी चिकन ले लिया है और जो बड़े पीसीज़ हैं उसमें कट लगा लिया है। अगर आपके चिकन में भी कोई बड़े पीसीज़ हों उसमें कट लगा लें। हमें इसे मैरिनेट करना है तो हम इसमें कुछ स्पाइसेस डालकर इसे मैरिनेट कर देते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर डालते हैं वन टीस्पून नमक, एज़ पर टेस्ट आप डाल सकते हैं। यहाँ मैंने one teaspoon red chilli powder डाला है और यहाँ पर दही डाली है वन टीस्पून। इसे अच्छे से मिक्स कर अब इसमें डालेंगे two teaspoon ginger garlic paste और इसे अच्छे से मिक्स करके हम इसे आधे घंटे के लिए ढककर रख देंगे। जितने आधा घंटा होता है हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। यहाँ मैंने एक अनियन को स्लाइस कर लिया है, फ़ाइन करा है बहुत ज़्यादा, आप देख सकते हैं किस तरह से। तो ये बारीक कोरमे में प्याज को बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेट होना ज़रूरी है। यहाँ मैंने एक अनियन को रफली चॉप कर लिया है जिसे कि हम पेस्ट बनाने वाले हैं। तो यहाँ देखिए ऑयल ले लिया है, इस ऑयल में मैं ये वाली प्याज फ्राई करूँगी। आपको कोरमे में प्याज फ्राई करते वक्त भी ध्यान रखना होता है और कट करते वक्त भी ध्यान रखना होता है। आपके जो अनियंस हैं वो बिल्कुल एक्यूरेट एक ही साइज़ के कट होने चाहिए, नहीं तो आपकी अनियंस कुछ जल जाएंगी और कुछ कच्ची रह जाएंगी, जिससे कि हमारे कोरमे का टेस्ट ख़राब हो सकता है। यहाँ देखिए मैंने गरम ऑयल में अनियंस को डाला है। अब ये बिल्कुल बराबर से फ्राई होती जाएंगी, कोई कम या ज़्यादा नहीं होगी, सब एक साथ फ्राई होती जाएंगी। यहाँ मैंने वीडियो की स्पीड बढ़ा दी है और ताकि आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं हो, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी नहीं हो जाए। यहाँ अनियन को फ्राई करते करते पाँच मिनट हो गए हैं और ये गोल्डन होनी शुरू हो गई है। ये आप ध्यान रखिएगा कि इसे गोल्डन पर ही निकालना है, बिल्कुल डार्क पे नहीं निकालना। जैसे ही गोल्डन होनी शुरू हो गैस ऑफ कर दें और ये फटाफट से निकाल लें। और ये प्लेट में निकालने के बाद भी थोड़ा सा कलर अपना डार्क करती हैं, तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखिए कि बिल्कुल गोल्डन होते ही निकाल लें, ज़्यादा देर नहीं करें। और इस तरह से सारी अनियंस को आप निकाल लें। तो यहाँ हम इसे फ्राई करके रख देते हैं एक साइड। अब हम दूसरी तरफ आते हैं। यहाँ मैंने कुछ काजू, बादाम और नारियल ले लिया है, इसका हम पेस्ट बना लेंगे। तो दोस्तों यहाँ मैं आपसे सॉरी बोलना चाहूँगी क्योंकि मैंने यहाँ पर कैमरा लगाया था लेकिन मुझे लगा कि रिकॉर्डिंग हो रही है पर रिकॉर्डिंग नहीं हो रही थी। तो मैं आपको बता देती हूँ यहाँ मैंने क्या-क्या डाला है। यहाँ मैंने ऑयल को गर्म करके तेज़पत्ता, लौंग, इलायची, काली मिर्च, बड़ी इलायची, दालचीनी और जावित्री जायफल डाला है। उसके बाद हमने यहाँ पर मैरिनेट हुआ हुआ हमारा चिकन डाला है और उसके बाद जो हमने रफली चॉप अनियंस का पेस्ट बनाया था वो डाला है। तो यहाँ पर मैं इसे पकाऊंगी जब तक कि हमारा ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है। और जैसे कि आप देख रहे हैं इसे पकते हुए दस मिनट करीब हो गए हैं और हमारा जो चिकन का ऑयल था वो सेपरेट होना स्टार्ट हो गया है।
अब यहाँ पूरी तरह से सेपरेट हो चुका है तो अब हम इसमें डालेंगे अपने अदर इंग्रेडिएंट्स, जैसे कि हम यहाँ डालेंगे आधी कटोरी दही। यहाँ मैंने दही को अच्छे से फेंट लिया है तो इस दही को हम इसमें डाल देंगे। और उसके बाद काजू बादाम और गोले का जो हमने फाइन पेस्ट बनाया था वो भी इसमें डाल देंगे। और नेक्स्ट हम डालेंगे हमारी फ्राई वाली अनियंस। अनियंस को इस तरह से आप हाथ से तोड़ लें थोड़ा सा, क्योंकि ये क्रिस्पी हो चुकी हैं फ्राई होने के बाद, तो आसानी से ये टूट जाएंगी। तो यहाँ देखिए मैंने इन्हें हाथ से ही चूरा बनाकर इसमें डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे अपने दूसरे मसाले, जैसे कि यहाँ टू टीस्पून धनिया पाउडर और नेक्स्ट हम डालेंगे यहाँ पर हाफ़ टी स्पून हल्दी powder, one teaspoon red chilli powder. Red chilli powder हमने पहले भी डाला था तो उसी हिसाब से आप कम ही डालिएगा, कहीं आपके कोरमे में तेज़ नहीं हो जाए। और हम यहाँ पर अब डाल देंगे नमक। तो यहाँ अब इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं और इसे हम फिर से ऐसे ही पकने देंगे जब तक कि ये पूरा ऑयल सेपरेट नहीं कर देता। यहाँ इसे पकते हुए पंद्रह मिनट हो गए हैं, ऑयल सेपरेट हो गया है और हमारा चिकन भी अच्छे से पक चुका है। चिकन जल्दी पक जाता है मटन के मुकाबले। तो यहाँ पर अब हम थोड़ा सा डालेंगे गरम मसाला, करीब हाफ़ टी स्पून के करीब। और यहाँ पर हमने डाला है थोड़ा सा पानी। आपको ग्रेवी जितनी भी थिक रखनी है उसी हिसाब से आप यहाँ पर पानी डाल सकते हैं। और पानी डालने के बाद आप इसे चला दें। और अब हम डालेंगे इसमें केवड़ा वाटर। केवड़ा वाटर कोरमे में बहुत ही अच्छा एक फ्लेवर, खुशबू देता है। मैंने यहाँ पर वन टीस्पून के अकॉर्डिंग यहाँ पर डाल दिया है केवड़ा वाटर। और अब इसे ढककर बस दो मिनट के लिए पकाएंगे और हमारा korma बिल्कुल रेडी हो जाएगा। दोस्तों आप बताइए आपको ये कोरमे की रेसिपी कैसी लगी, मेरे साथ ज़रूर शेयर करिए अपने एक्सपीरियंस कमेंट्स में। तो यहाँ मैं आपसे फिर मिलूँगी एक नई वीडियो में, तब तक आप ये दोनों वीडियो भी ज़रूर देखिए। नेक्स्ट वीडियो तक good bye, thank you for watching.